असलाम आलेकूम विल्कम बैक टो मैं चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं शाही मटन कोर्मा जो बहुत ही टेस्टी बन कर तयार होता है और हम इसे बहुत ही आसन तरीके से बनाएंगे बहुत जल्द बकराई दाने वाली है तो आप ये रेसिपी बकराई पर ट्राय कर सकते हैं त अब हम इसमें डाई सुग्राम दही को अच्छे से फेट कर डालेंगे अब हम इसमें एक चमाच अद्रकलसन का पेस्ट डालेंगे आदा चमाच हल्दी पॉडर डालेंगे एक चमाच लालमिश पॉडर डालेंगे एक चमच कश्मीर लाल मिट्स पॉर्डर डालेंगे आदा चमच जीरा पॉर्डर और आदा चमच गरा मसला पॉर्डर देड़ चमच धनिया पॉर्डर डालेंगे स्वादनुसर नमक डालेंगे इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसे आदे घंटे के लिए ढखके रखेंगे हमने यहां पर तीन मिडियम सेस की पैस को फ्राय करके रखा है उसे मिक्सी जार में डालकर दर दरा पीस लेंगे हमने यहां पर दस बदाम, आठ काजू, दो हरी मीच, दो चमच, कदू कस्किवा, सुका, नारेल इन सब को पानी डलकर पीस लेंगे ग्यास पर हमने कुकर रखा है उसमें चार चमच तेल डालेंगे तेल के गरम होते ही उसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे दो तेस पत्ता, एक तुकड़ा डालचिनी, चार लवंग, एक जावीत्री, एक बड़ी इलाइची, चार से पांच हरी इलाइची, इन सब को हल्का सा फ्राइ कर लेंगे अब हम इसमें मैरिनेट के हुआ मटन आइट करेंगे हम मटन को तीन से चार मिनाट तक लवातर चलाते वे भून लेंगे अब देख सकते हैं हमारा मटन अच्छे से भून चुका है, टेल उपर आ गया है, अब हम इसमें काजू बड़ाम का जो पेश तयार किया था वो डाल देंगे उसी के साथ फ्राइक भी पैस को जो दददरा पीशा था उसको भी डाल देंगे सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है अब हम इसे दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर ढखके रखेंगे अब देख सकते हैं मर मसाल अच्छे से भून चुका है तेल उपर आ गया है अब हम इसमें एक से देड़ गलास तक पानी एड़ करेंगे आप अपने हिसाब से जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी एड़ कर सकते हैं अब हम कुकर का ढखन लगाकर दो सिटी हाई फ्लेम पर लेंगे ग्यास की फ्लेम लो करेंगे लो फ्लेम पर दस मिनिट तक पकाएंगे इसके प्रेशर को खुद से रिलीज होने देंगे। कुकर का प्रेशर रिलीज हो गया है हम चेक करते हैं हमारा मटन पका है या नहीं आप देख सकते हैं हमारा मटन अच्छे से पक चुका है। बस दो मिनट के लिए गया सॉन करेंगे अब हम इसमें वनफोर्चमाच गराम मसाला डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो यहां पर गराम मसाले के बज़े के वड़ा वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं बस हमें कोर्मे को दो मिनट पकाना है अब हमारा शाही मतन कोर्मा रेडी हो चुका है अब हमें से सर्फ कर लेते हैं अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें बेल एकन दामाना मत मिलनां कमेंड में जरूर बताना कैसे लगी हमारी रेसिपी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला आफिस क्या सब्सक्राइब जरूर को जरूर करें दिए।